हेलो दोस्तों, मैं आनंद इलेक्ट्रीशियन और आप देख रहे हैं आपका अपना channel Gautam Buddha technical channel. आपके Gautam Buddha technical चैनल में आपका स्वागत है। जी हाँ मेरे भाइयों, आज अपने थंबनेल को देखने के बाद सबको पता चल ही गया हो कि मैं आज किस टॉपिक पे बात करने वाला हूँ। तो आपने जी हाँ मेरे भाइयों, आपने सही समझा कि मैं आज आपको इलेक्ट्रिक जग के बारे में बताने वाला हूँ। तो मैं इसको आपको बताना चाहता हूँ भाई कि ये जो इलेक्ट्रिक जग होता है भाई, इसमें 1.8 लीटर पानी आप इसमें डाल के आराम से मात्र तीन से पाँच मिनट के अंदर आप इसमें गर्म कर सकते हैं। तो मैं आपको बता रहा हूँ भाई, इसमें पौने दो लीटर तक पानी इसमें आट जाता है, कहने मतलब, ठीक ना। तो मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि इसको ऑपरेट होने के लिए भाइयों इसको लाइट की आवश्यकता होती है, ठीक ना। तो देख पा रहे हैं जो टर्मिनल आपको दिखाई दे रही होगी, इस टर्मिनल पे आपको क्या करना होता है भाई कि आपको इस वाले जैसे प्लग एक तरह का आपको ये कनेक्टर जो है, इस कनेक्टर को इस पर बैठाया जाता है, ठीक ना भाई। तो जैसे आपको दिखाना चाहता हूँ मैं कि इसको लेकर के इसे रखने पे इसमें देखिए एकदम आराम से इसे बैठ जाता है, ठीक ना भाई। तो आप देख पा रहे हैं इसे तिरछे करने पर भी गिर नहीं रहा है, ठीक ना। तो आपको मैं दिखा रहा हूँ भाई कि ये जो इलेक्ट्रिक जग है तो इसमें देखिए टर्मिनल जो होता है, इसमें एक टर्मिनल होता है जो कि ये बहुत सेफ बनाया गया है भाइयों, क्योंकि ये इस तरह से रहेगा तो इसमें आप हाथ से छूते हैं तो इसमें लाइट नहीं मारेगा मेरे भाइयों। लेकिन आपको इसमें अगर जो हाथ से छूते तो आपको लाइट मार सकता था, अगर इसमें लोहा का प्लेट अगर ऊपर तक होता तो या ब्रास होता तो। लेकिन इसमें भाइयों क्या होशियारी किया गया, इसमें दिमाग लगाया गया कि इसका जो प्लेट है, इसमें जो तार वाला जो प्लेट है वो अंदर है भाई, जो कि एक स्प्रिंग के टाइप काम करता है भाई। जब ये पलक जाता है तो इस पर जाके कनेक्ट होता है, कनेक्ट होने पे इसमें का जो स्प्रिंग के टाइप का जो पलक है नीचे, वो नीचे चला जाता है, ठीक ना भाई। तो उसकी वजह से ये कनेक्ट हो जाता है, जिसकी सहायता से इसमें लाइट आ जाती है। और हमारी जो ये छोटी सी देख रहे होंगे आपके पास ये तार दिखाई दे रही होगी, इस तार को ले जाकर के हमको बोर्ड में खोसना पड़ता है, ठीक ना भाई। जब हम प्लग को बोर्ड में लगा करके स्विच ऑन करते हैं मेरे भाइयों, तो इसमें लाइट जानते हैं कहाँ पे आता है, इस, इस प्लेट में आपके लाइट आता है, ठीक ना। मैं बताना चाहता हूँ इस प्लेट में देख सकते हैं, आपको अच्छी तरह से आपको दिखाने को मैं कोशिश कर रहा हूँ। इसमें एक यहाँ पे एक टर्मिनल दिख रहा होगा, एक यहाँ पे टर्मिनल आपको दिख रहा होगा। जी हाँ मेरे भाइयों, अपने ध्यान से देखिए, आपको बहुत ही अच्छी तरीके से एक यहाँ पे टर्मिनल दिखाई दे रहा है, एक यहाँ पे टर्मिनल दिखाई दे रहा है। जी हाँ मेरे भाइयों, मैं आपको बता रहा हूँ फिर से कि ये जो टर्मिनल होते हैं ये आपको एक तरह कहिए तो कापर के प्लेट का बने होते हैं। इस प्लेट में आप स्प्रिंग टाइप के काम करते हैं, जैसे थोड़ा सा इस पर ऊपर से जब भार दिया जाता है तो प्लेट थोड़ा सा नीचे की तरफ जाते हैं और एक तरह का एक कनेक्टर है उस पर जा करके वो जब आपके ऊपर वाले जग का हिस्सा रखते हैं तो इसमें क्या होता है, एक कनेक्ट हो जाता है, ठीक ना। तो मैं इसी को साथ में देखते हुए आपको मैं बता रहा हूँ फिर से इस जग को उठा करके, जग में भाइयों आपको मैं बताना चाहता हूँ, ये जो बीच वाला जो पिन दिख रहा है इसमें आपको लाइट नहीं जाता है, ठीक ना भाई। जो भी लाइट आपका जाता है, ये जो नीचे वाला एक रिंग दिखाई दे रहा है आपको, जैसे वृत्ताकार, और एक ऊपर वाला जो गोलाकार आपको एक वृत्ताकार आपको दिखाई दे रहा है, इसमें ए मान लेते हैं एक ए, आपको ये फेस हो गया, एक न्यूट्रल हो गया, ठीक ना। इन दोनों में से एक फेस होता है, एक न्यूट्रल होता है, ठीक ना मेरे भाई। तो आपको यहाँ से लाइट अब, अब अंदर जाता है, ठीक ना। तो जैसे कि मैं आपको बताना चाहता हूँ कि भाई जैसे जब इसको ऐसे रखते हैं, इसको जब एक में रखते हैं तो इसमें देख रहे होंगे कि जाके इसे धीरे से कनेक्ट हो जा रहा है, ठीक ना। तो कनेक्ट होने के बाद से भाई ये क्या करता है कि इसमें लाइट आ जाती है। जैसे इस प्लग को मैंने मान लेते हैं बोर्ड में लगा दिया और स्विच को ऑन कर देते हैं, अब हमारे जग में लाइट आ जाता है मेरे भाई, ठीक ना। तो जग में लाइट आने के बाद से आपको क्या करना पड़ता है भाई कि इस जग में लाइट आता है तो यहाँ पे एक स्विच दिया है, ठीक ना। तो इस स्विच को आपको ऑन करना पड़ेगा। इस स्विच को जब आप ऑन करेंगे तो इसमें तो जग में लाइट आना चालू हो जाएगा और जब जग का एलिमेंट क्या होगा आपका, वो चालू हो जाएगा, एकदम अच्छी तरह से वर्क करने लगेगा। जब इसमें इलेक्ट्रिक लाइट जैसे पहुँच जाएगा तो अभी इस जग काम करना शुरू कर देगा, इसका एलिमेंट गर्म होने लगेगा और जिसकी सहायता से इसमें पानी बहुत ही फास्ट, बहुत ही जल्दी उबल जाती है, ठीक ना भाइयों। तो मैं आपको इसके बारे में आज repairing करना भी बता रहा हूँ, ठीक ना। तो अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हुए हैं तो लाल रंग के लिखे हुए सब्सक्राइब बटन को दबा करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को भी दबा दीजिए, जिससे कि मैं जब भी वीडियो आपके पास अपलोड करता हूँ तो आपके पास एक नोटिफिकेशन पहुँच सके। तो मैं भाई आपको बताना चाहता हूँ, मैं 2012 से ही आप लोगों के सेवा में उपस्थित हूँ। आपको जो भी समस्या हो रहा है इलेक्ट्रिक एंड इलेक्ट्रॉनिक सामानों के में, तो आप मुझे बेधड़क आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगती है तो आप लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर कीजिए। तो चलिए भाई, मैं अपने भाई मैं आपको बताना चाहता हूँ तार की जानकारी करने के लिए तार सही है या नहीं, तो इसके लिए आपको तीन चीज़ों में से एक चीज़ किसी को होना अनिवार्य है भाई, जैसे मल्टीमीटर हो गया, कंटिन्यूटी हो गया या सीरीज बोर्ड हो गया। तो भाई आप तीनों में से एक किसी को ले सकते हैं। तो मेरे पास इस वक्त मल्टीमीटर है, तो मैं मल्टीमीटर से आपको तार को जांच करने को बताऊंगा। तो मैं सबसे पहले इसको अपने स्विच को ले जा करके डायरेक्ट मैं कंटिन्यूटी मोड पे सेट कर देता हूँ। जैसे कि आप देख पा रहे हैं इसमें वन जैसे सेलेक्ट हो चुका है, एक दिखा रहा है, एक नंबर इसमें शो कर रहा है। मैं इस दोनों तार को लड़ाऊंगा तो इसमें कुछ रीडिंग शो करेगा। उसके रीडिंग शो करने के बाद से भाई क्या होगा कि आपको कि इसमें डीप की आवाज़ आएगा, टिप टिप की टू टू करेगी और उसके बाद से इसमें कुछ रीडिंग भी शो करेगा। जैसे कि आपको मैं सटा के दिखा रहा हूँ, आपको ध्यान से देखिए, आपको मैं सटा रहा हूँ तो इसमें कुछ रीडिंग शो हो रहा है, ठीक ना, और उसके बाद से आवाज़ भी दे रही है। तो आपको मैं तार को जांच करने को बता रहा हूँ भाई। तो सबसे पहले आपको एक पलक पे एक को एक तार को आपको कनेक्ट कर लेना है। एक तार को कनेक्ट करने के बाद से मान लीजिए मैं फेस वाले तार पे इसको कनेक्ट कर लिया हूँ। कनेक्ट करने के बाद से मैं इस तार को ले जा रहा हूँ अंदर की तरफ, अंदर जो टर्मिनल आपको दिखाया था उस टर्मिनल पर आपको ले जाके कनेक्ट करना है, ठीक है भाई। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं कि ये वाला तार से ये मेरा जो मेरा मल्टीमीटर है ये अपना आवाज़ शुरू कर दिया, जो कि कंटिन्यूटी के थ्रू, ठीक ना। जैसे कि आपको शो भी कर रहा है मेरे मीटर में और आप अच्छी तरह से देख पा रहे होंगे। तो ठीक इसी प्रकार से मुझे इस, इस न्यूट्रल वाले तार को भी आपको क्या करना होगा, इसको जांच करना होगा। तो भाई एक कनेक्टर अगर जो यहाँ से हो गया, ठीक ना, तो आपको यहाँ से आपको कनेक्ट करके इसको जांच करना पड़ेगा एन वाले को, ठीक ना भाई। तो जैसे कि आप देख पा रहे होंगे ये भी कनेक्टर सही बता रहा है, जैसे कि ये भी तार सही है। अगर भाई आपको यहाँ पे और यहाँ पे दोनों पे आप सटाते हैं और बाय the आपको डीप सुनाई देती है, तो आप यानी कि जान सकते हैं कि हमारे तार कहीं ना कहीं शॉर्ट हो चुकी है। आपको आगे इसके अगर प्रीसेट बोल रहा हूँ कि आपके आगे इसके अगर जो आपको पावर सप्लाई लगी होती तो आपको भाई क्या होता है कि आपको डीप की सुनाई देती, तो आपको तार सही रहता भाई, लेकिन डीप देती। तो मैं बता रहा हूँ कि इसको अभी इसके पहले कोई भी पावर सप्लाई किसी प्रकार का किट नहीं यूज किया गया।
इसीलिए इस वक्त ये नहीं बता रहा है, ठीक ना। तो यानी कि मेरा ये जो है वो सही है भाई, ठीक ना। तो मैं चलता हूँ अब जग में, ठीक ना। जग में क्या दिक्कत है आपको खोल के अब दिखाता हूँ, ठीक ना। तो सबसे पहले मैं बताना चाहता हूँ आपको जग जो है इसमें आप दिखाई दे रहा होगा आपको तीन पेच है नीचे, ठीक ना। तो एक दो तीन, तीनों पेचों को फटाक से मैं रिमूव करता हूँ और रिमूव करने के बाद से मेरे भाइयों मैं आपको दिखाना चाहता हूँ इसमें क्या चीज़ है, ठीक ना। जैसे कि आप देख पा रहे होंगे कि मैं एक पेज को खोल दिया हूँ और दूसरे पेज को भी खोल दिया और तीसरे पेज को खोल रहा हूँ भाई, ठीक ना। तो आप देख पा रहे होंगे अच्छी तरह से तीसरे भी प्लेट खोल दिए, आपको ऐसे इंटरफेस दिखाई दे रहा होगा, देख रहे होंगे आप। देखिए भाई आपको मैं पहले ही बताया था कि इससे कोई बॉस नहीं है। देखिए आपको इसमें से एक तार गया है जो इधर नीचे निकल के आया है, एक यहाँ से तार निकला है वो नीचे इधर निकल के चला है, ठीक ना भाई। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ, देख पा रहे होंगे कि एक स्विच में जा रहा है, ठीक ना। तो इसको भाई आपको मैं बताना चाहता हूँ कि ये ऊपर वाला ढक्कन कैसे खोलते हैं भाई। तो इसको आप कैसे भी खोलेंगे तो खुल नहीं सकता है। तो आपको यहाँ पे पुश करना होगा, धीरे से हल्के हाथों से दबाना होगा, दबाने के बाद से खुलेगा, ठीक ना। और फिर से आपको बंद करना होगा भी भाई, तो इसको दबा ही के बंद कर सकते हैं, अन्यथा आप जोर ज़बरदस्ती करेंगे तो टूट सकता है। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कि इस स्विच को आपको दिखा देता हूँ कि स्विच तक तो लाइट आ रहा है कि नहीं। तो भाई आपको इसे धीरे से करके इसको टांग के आराम से धीरे से इसको निकाल लेना है, ठीक है भाई। जैसे कि आपको मैं यहाँ पे निकाल लिया, दो लाख पे फंसा होता है भाई। इस लाख को देख रहे होंगे आप ध्यान से कि यहाँ पे लाख होता है, लाख को फैला कर इसको निकाल लिया जाता है, ठीक ना। लाख निकालने के बाद से भाई आपको यहाँ पे दो पेच मिल जाता है। तो दोनों पेचों को भाई मैं फटाक से रिमूव कर लेता हूँ। अब दोनों पेचों को रिमूव करने के बाद से भाई मुझको आपको मैं दिखा रहा हूँ, एक यहाँ पे नीचे भी पेच है, इसको भी हम आपको रिमूव करना होगा। इसको भी आप रिमूव कर लीजिए धीरे से। जैसे कि आप देख पा रहे होंगे कि मैं इस पेज को भी अब रिमूव कर लिया हूँ। तो भाई मुझे तीसरी पेज को भी रिमूव करने के बाद से भाई मुझे तब इसको जांच करना होगा कि भाई मेरे स्विच तक लाइट आ रही है कि नहीं आ रही है, कैसी भाई जांच करेंगे। तो फिर वही प्रोसेस है भाई कि आप इस दोनों तार को सटाएंगे, कंटिन्यूटी आपको मतलब आवाज़ देती है तो सही है भाई, कहने मतलब रीडिंग करती है तो सही है, ठीक ना। तो मैं आपको दिखाना चाहता हूँ भाई कि आपको पहले मैं ही बता दिया हूँ कि ये जो बाहर वाला ये तार होता है, ये भी एक तार आता है और एक ये वाला भी तार आता है जो कि आपको ये फेस के लिए आता है और ये वाला न्यूट्रल के लिए आता है, ठीक ना। ये जो बीच वाला होता है ये केवल बैलेंस बनाए रखने के लिए इसको लगाया जाता है कि पूरा बैलेंस को बनाए रखेगा, ठीक ना। तो मैं बता रहा हूँ कि जैसे कि आप देख रहे हैं, पा रहे हैं कि बाहर वाले पे लगाने पे टोई टोई कर रहा है, तो इसका ये जो तार है वो देखिए आपको यहाँ न्यूट्रल पे लेके आ रहा है, ठीक ना। तो आपको शो कर रहा होगा, आपको रीडिंग भी कर रही है, ठीक ना। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि ये नीचे वाले पे रीडिंग नहीं कर रहा है, ठीक ना भाई। तो मैं नीचे वाले पे रीडिंग नहीं कर रहा था, यानी कि ये फेस वाला वायर है, तो फेस वाला वायर यहाँ पे आ पा रहा है। तो यहाँ पे देख पा रहे होंगे आपको रीडिंग कर रहा है, ठीक ना भाई। तो जैसे कि मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ये देख पा रहे होंगे कि ये स्विच आपका जो है, तो इस स्विच का आपको जाँच करना होगा।
तो स्विच को जांच करने के लिए भाई आपको क्या करना होगा, तो मान लेता हूँ कि यहीं से आपको मैं फेज़ पे लगाता हूँ और फेज़ लगाने के बाद से आपको मैं प्रॉपर तरीके से मैं बताना चाहता हूँ कि स्विच हमारा सही होता तो स्विच के पास से यहाँ से लाइट यहाँ तक आती, ठीक ना। तो आप देख पा रहे होंगे अच्छी तरह से आपको दिखाई दे रहा होगा कि वो जो डिस्प्ले है वो आपको रीडिंग नहीं कर रहा है। तो चलिए देखता हूँ कहीं स्विच तो बंद तो नहीं है। तो ठीक है भाई, तो देख मैं देख पा रहा हूँ कि ये स्विच बंद है, आपको स्विच को ऑन करना पड़ेगा, ठीक ना। जैसे कि मैं स्विच को ऑन कर दिया और स्विच ऑन करने के बाद से भाई ये वाला जो नीचे वाला जो फेस तार था वहीं पर उसको लगा कर रखना है और दूसरे टर्मिनल को मुझको ये इसके जो कॉइल वाले पे है जो कि स्विच होकर आ रहा है वहाँ पे यहाँ पे रखते हैं। देखते हैं कि क्या होता है कि हमारा रीडिंग शो कर रहा है और रीडिंग शो करता है तो हमारा स्विच सही है और रीडिंग नहीं शो करता है तो भाई क्या होगा कि हमारा स्विच गड़बड़ है या गलत है, ठीक है ना। तो मैं सटाता हूँ, अब सटा के चेक कराता हूँ आपके सामने। आप डिस्प्ले में ध्यान बनाए रखिएगा। जैसे कि आप देख पा रहे होंगे कि यहाँ तक भी लाइट आपकी आ रही है। तो भाई मैं आपसे बताना चाहता हूँ कि जब यहाँ तक भी इधर से लाइट आ गई और आपको इधर से देख रहे हैं कि आप इधर न्यूट्रल से भाई यहाँ तक आपको लाइट आ जा रही है, ठीक ना भाई। तो यानी कि सिंपल सा फंडा है भाई, आपको दिखाना चाहता हूँ कि आपको जब पूरी जगह से आपको वायरिंग सही है, कोई भी दिक्कत नहीं, आपको हाई कटाफ भी आपको सही काम कर रहा है, ये भी स्विच भी आपका सही काम कर रहा है, कहीं तार भी मेरा नहीं टूटा, हर जगह से मुझे सही बता रहा है। मैं इधर इस, इस प्लेट को भी पहले जांच किया तो इस प्लेट भी मुझको सही बताया कि मैं एकदम सही हूँ। तो इसको जांच करने के बाद से एकदम सही निकला और इसको भी जांच करने के बाद से एकदम आपको सही निकल रहा है। इसके बाद से आपको क्या करना होगा भाई कि देख रहे हैं यहाँ भी आपको जैसे ये वाला जो फेस वाला था तो फेस वाला यहाँ तक भी लाइट पहुँचा दे रहा है, आपको रीडिंग शो कर रहा है। और यहाँ से बाहर वाला भी देख रहा हूँ तो बाहर वाला भी इस मतलब जैसे एलिमेंट तक आपको पहुँचा दे रहा है लाइट कि यहाँ पे तो भी आपको रीडिंग शो कर रहा है। यानी कि भाई मुझे अब कॉइल की जांच करना होगा। तो मैं बता रहा हूँ, अब देख रहे होंगे आपकी कॉइल जो है, अब मैं कॉइल के दोनों टर्मिनल पे मैं जब लगा रहा हूँ तो रीडिंग नहीं शो कर रहा है, यानी कि भाई इसका कॉइल एकदम ख़राब हो चुका है। जो कि अब मान लीजिए कि अब ये कॉइल अगर ख़राब हो गया भाई तो आपके पास ये मार्केट में मिलेगा नहीं, और जब मिलेगा नहीं भाई तो आप बना नहीं पाएंगे इसको, ठीक ना। तो यानी कि इसकी कहानी अब ख़त्म हो गई है, समझ रहे हैं भाई कि इसकी जो कहानी है, इसकी जो मतलब जितने दिन की इसकी वैलिडिटी है उतने दिन ये चल चुकी है। अब ये डिस्पोजल के काम में आ सकता है। जैसे कि इसको आपको कहें एक तरह का, तो जैसे हम लोग प्लास्टिक के गिलास को एक बार खा के पी करके इसको जैसे एक तरह के उसको बाहर फेंक देते हैं, एक तरह का ये वैसे हो गया। लेकिन फिर भी भाई इसमें भी थोड़ा बहुत तो बहुत इससे काम हो सकता है, बस ये पानी नहीं गर्म कर सकता है। लेकिन इसको कस करके आप इसमें क्या करेंगे कि आप पानी रख सकते हैं या दूध रख सकते हैं या कोई भी चीज़ लाना हो या ले जाना हो, कहीं रखना हो तो आप इसका यूज कर सकते हैं। नॉर्मल बर्तनों की तरह से आप यूज कर सकते हैं, ठीक ना। लेकिन भाई आप चाहें कि इसको फिर से और इस एलिमेंट ने को अगर आप बचा होता भाई तो इसमें कोई ना कोई जुगाड़ लगा करके हर एक चीज़ बदल दिया जाता, समझ रहे हैं। लेकिन इस एलिमेंट को आप बदल नहीं पाएंगे क्योंकि भाई इसको मैं देख रहा हूँ कि इसको इतना अस्थायी तरीके से इसको चिपका दिया गया है कि मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि ये निकल भी नहीं पाएगा, क्योंकि भाई देख रहे हैं आपकी इतने ताकत लगाने के बाद भी देख रहे हैं ये प्लेट छोड़ नहीं रहा है, समझ रहे हैं। तो ये प्लेट नहीं छोड़ रहा है भाई। तो आपको मैं दिखाना चाहता हूँ फिर से इस प्लेट को देखिए, ये छोड़ नहीं रहा, समझ रहे हैं। तो इस प्लेट को इस जो नीचे वाला आपका जो प्लेट है, इस प्लेट में इसको चिपका दिया गया है। आप ध्यान से एकदम देखिए करीब से। तो भाई अगर जो आपका एलिमेंट नहीं ख़राब है तो भाई आप क्या कीजिएगा कि आप तो एलिमेंट को आप नहीं ख़राब है तो भाई तार की जांच करेंगे। तार की जांच करने के बाद से आपको सही तरीके से आपको मालूम हो जाएगा प्रॉपर। अगर आपको भाई नहीं, अगर फिर भी आपको एलिमेंट अगर आप डाउट आपको क्लियर हो गया कि आपका एलिमेंट ख़राब है, अगर आपका एलिमेंट ख़राब हो गया है तो प्लीज़ आप अगर जो आपको ऐसा मार्केट में आपके पास और जो ये मिलता है आपके पास अगर एलिमेंट, तो आप मुझे भी कमेंट करके आप बताइए कि मैं भी इस एलिमेंट को अपने पास भी मंगा सकूं, क्योंकि मेरे पास अभी इस अब मान लीजिए जग को मुझे बनाने के लिए तो इस प्लेट को चाहिए, और भाई मुझे मैं अपने मार्केट में तो इसके लिए अभी जाऊंगा ढूंढूंगा और मिल जाता है तो ला करके भाई इसको लगा दूंगा, और सही हो जाएगा तो हो जाएगा, अगर नहीं मिलेगा भाई तो मान लीजिए कि अब आपको नॉर्मल जग की तरह से इसको काम करेंगे। Thank you for watching भाइयों। अगर हमारी वीडियो आपको ये अच्छी लगी हो तो आप लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और चैनल को शेयर कीजिए, ठीक ना। और मेरे वीडियो को शेयर कीजिए। मैं आपको बताना चाहता हूँ भाई कि जो भी हमने इसमें पूरी प्रक्रिया किया है वो एक, एक तार से लेकर के आपको एक हर चीज़ के बारे में आपको बताया, पूरी जानकारी दिया हूँ भाई। मैं डायरेक्ट आपको चाहता तो मैं एलिमेंट का ही जांच करके दे देता, लेकिन भाई आपको क्यों नहीं दिया डायरेक्ट एलिमेंट की जांच करके, क्योंकि भाई आपको भी जानकारी हो सके कि हाँ फॉल्ट कहाँ कहाँ से आ सकता है। और सही कहा जाए तो मुझे भी पता नहीं था भाई कि एलिमेंट ही जैसे मुझे ख़राब है, मुझे भी डाउट नहीं था, लेकिन मैं आप लोग के सामने लाइव ही आपके सामने इसको खोला और खोलने के बाद से आपको पूरा चीज़ दिखाया हूँ। और आप, आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक, कमेंट और शेयर कीजिए। धन्यवाद। वंदे मातरम। फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में आपको किसी एक अच्छे टॉपिक के साथ। Bye bye.